आज हम बनाएंगे वेच बुलाओ इसके लिए हमें चाहिए 2 cup boiled rice, 1 cup chopped onion, 1 cup chopped beans, 1 cup chopped carrot, 1 cup chopped capsicum, boiled peas, चॉप पनीर, 2-3 long, 1-2 elai-chi, दाल चिनी, तेज पत्त, चॉप ग्रीन चिली, 1 टेबल स्पून चिकन मसाला, 1 टेबल स्पून धनिया पावडर, 1 टी स्पून गरम मसाला, 1 टी स्पून जीरा, 1 टी स्पून रेच चिली पावडर, 10-15 किश्मिश, salt to taste, oil for cooking, एक पान में हम ओईल करम कर लेंगे, उसमें जीरा डालेंगे, टेज पत्त, इलाइची, दालचीनी और लॉंक और इसको एक मिनिट के लिए सॉटे करेंगे, सॉटे हो गया है, अब इसमें हम अनियन डालेंगे, और इसको सॉटे करेंगे, अनियन सॉटे हो गया है, अब इसमें हम क्यार्ट डालेंगे, बीन्स डालेंगे, और इसको 5 मिनिट के लिए सॉटे करेंगे, अब इसमें हम क्यापसिकम डालेंगे, ग्रीन चिली, इसको भी 5 मिनिट के लिए सॉटे करेंगे, अब इसमें मटर डालेंगे, इसको 2-3 मिनिट के लिए ही सॉटे करेंगे, इसको जादा सॉटे नहीं करना, क्योंकि मटर अल्रेटी बॉइल कर लिया था, और किश्मिश डालेंगे, अब इसमें पनी डालेंगे, और इसको मिक्स करेंगे, अब इसमें चिकन मसाला, कुरींडा पावडर, गरम मसाला, सॉल, रेट चिली पावडर, और इसको मिक्स करेंगे, इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, और इसको वन मिनिट के वे सॉटे कर लेंगे, अब हम फ्लेम को बन करतेंगे, और इसमें राइस मिक्स करेंगे, अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे, अब हम दुबारा से फ्लेम ओन करेंगे, और इसको मिक्स कर लेंगे, अच्छे से, हमने फ्लेम बन करके इसलिए राइस मिक्स किये थे, क्योंकि उसे राइस चिपकते नहीं है, और खेले-खेले बनते हैं, पुलाव रेडी हो गया, अब हम इसको सर्फ करेंगे, यह थे हमारे आज की डिश, विच पुलाव, मेरी और वीडियो के लिए प्रीज सब्सक्राइब करें, फ्लीज लग के शेयर, बाई,